हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप सोच रहे होंगे कि मेरी वीडियो आज कैसे आ गई, जबकि मैंने कहा था कि 2-3 दिन वीडियो नहीं आएगी, लेकिन मैंने आपको पहली वीडियो में बताया कि पेंटर भैया आए नहीं हैं, तो मुझे मौका मिल गया कि एक वीडियो बनाने का जो मैं घर के लिए बना रही थी। हम दिवाली से पहले क्या करते हैं कि अपने मसाले वगैरह फिल कर लेते हैं। एक बार घर के मसाले बनाएंगे ना तो बाहर के खाने ही छोड़ देंगे। इसके लिए मैंने लिया है जीरा 2 टीस्पून। मैं टीस्पून किसे कह रही हूँ, जो हमारा नॉर्मल खाने वाला चम्मच है उसे। जीरा को अच्छे से भून लेना है, बहुत बढ़िया सी खुशबू आ जानी चाहिए और कलर भी चेंज हो जाना चाहिए। धीमे धीमे आंच पे भुनना है। उसके बाद ले लेंगे हम sabut dhaniya 3 टीस्पून और इसको भी हम धीमे धीमे आंच पर भून लेंगे। कलर चेंज हो जाना चाहिए हल्का सा और हमें खुशबू भी आनी चाहिए। कच्चा बिल्कुल नहीं रहना चाहिए धनिया और ज़ीरा। ajwain डाल देंगे हम 1 चम्मच, जिसको भी अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही आप भूनने लगेंगे या भुन जाएगा तो आपका थोड़ी-थोड़ी सी इसमें से पॉप होने की आवाज़ आएगी। अब मिक्स करते रहिए और सभी मसालों को हमने ठंडा करके अलग कर लिया है। 3 ले लेंगे हम मोटी इलायची, इन्हें भी कर लेंगे हम थोड़ा सा सेक लेंगे। ये मैंने दिया है Star anise, जिसे स्टार फूल भी कह देते हैं। आपको आराम से ग्रोसरी शॉप पे मिल जाएगा। किस तरह के दिखते हैं मैंने दिखा दिया। 2 वो लिए हैं, 10 लिए हैं मैंने लौंग, जिनको हम सबको अच्छे से थोड़ा सा हम भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना पड़ेगा आपको, हल्का सा भुनेंगे तो आपका जो लौंग है वो पॉप होने लगेगा और सभी को हम ठंडा कर लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने कर दिया ऑफ क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म थी। इसी में डाल दिया मैंने 4 से 5 Tejpatta, 2 javitri और 4 से 5 रेड चिली ड्राई वाली। इसको भी हम अच्छे से सबको भून लेंगे। बहुत जल्दी ये हो जाता है, भुन जाता है। बस सब मसालों को किया हमने ठंडा और कुछ इसमें हमें ड्राई मसाले भी डालने हैं। इसमें हम डाल देंगे Hing जो है 1 टीस्पून हमारी। इसमें हम डाल देंगे काला नमक, इन सब चीज़ों से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, 2 चम्मच। और उसके बाद हम डाल देंगे Anardana, ये तो कंपलसरी है, आपको कहीं से भी मिल जाएगा ग्रोसरी शॉप से, 2 टीस्पून डाल देंगे। Kasturi methi डाली है मैंने 2 चम्मच और हमने डाल दिया है नमक 1 टीस्पून। ये मेरा सेंधा नमक है तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ही डाला है। सबको हम मिक्स करना है, लेकिन इसमें डालना है हमें Garam masala 1 चम्मच, amchur powder डालेंगे हम 1 चम्मच, तो आपके मसाले हो जाएंगे तैयार। सौंठ पाउडर डालना है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। सौंठ पाउडर ना हो तो ड्राई जिंजर भी डाल सकते हैं। दालचीनी डालनी है 1 टीस्पून। इसके बाद सबको कर देंगे मिक्स और एक पाउडर जैसी आपकी कंसिस्टेंसी आ जानी चाहिए, बहुत बारीक होना चाहिए, तो आपका chola masala तैयार है। एयर टाइट कंटेनर में आप भर के रखिए और महीनों तक एंजॉय करें। रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।